फ्रेंड्स, आज की कहानी elizabeth, ब्रिटेन के राजघराने की कहानी, किंग जॉर्ज से महारानी एलिजाबेथ और किंग चार्ल्स तक, जाने पूरा परिवार। भारत में 200 साल तक शासन करने वाले ब्रिटेन की royalfamily का इतिहास बहुत पुराना है। उन्नीस सौ बावन में अपने पिता और ब्रिटेन के राजा किंग जॉर्ज पंचम की मौत के बाद से ही elizabeth द्वितीय दुनिया के सबसे मजबूत और चर्चित राजघराने की बागडोर संभाल रही थी। महारानी elizabeth द्वितीय ब्रिटेन की सबसे लंबे वक्त तक शासन करने वाली शासक रही। डॉट महारानी elizabeth द्वितीय के निधन के बाद अब ब्रिटेन की कमान प्रिंस चार्ल्स के हाथों में सौंपी जाएगी। मतलब प्रिंस चार्ल्स ही ब्रिटेन के अगले महाराजा होंगे। ब्रिटेन का राजघराना काफी चर्चित है। ऐसे में आज हम आपको ब्रिटेन के इस राजघराने की पूरी कहानी बताएंगे। ये भी बताएंगे कि अब ब्रिटेन के इस राजघराने में कौन-कौन है। ब्रिटेन की महारानी elizabeth द्वितीय का छियानवे वर्ष की उम्र में निधन हो गया। गुरुवार को स्कॉटलैंड के बालमोरल महल, बालमोरल कैसल में महारानी elizabeth द्वितीय ने अंतिम सांस ली। वे बीते सत्तर वर्ष से ब्रिटेन की महारानी थी। पिछले साल अक्टूबर से उन्हें स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें आने लगी थी। महारानी elizabeth द्वितीय के निधन के बाद अब ब्रिटेन की कमान प्रिंस चार्ल्स के हाथों में सौंपी जाएगी। मतलब प्रिंस चार्ल्स ही ब्रिटेन के अगले महाराजा होंगे। ब्रिटेन का राजघराना काफी चर्चित है। ऐसे में आज हम आपको ब्रिटेन के इस राजघराने की पूरी कहानी बताएंगे। ये भी बताएंगे कि अब ब्रिटेन के इस राजघराने में कौन-कौन है। कहानी ब्रिटेन के सम्राट से शुरू करते हैं। एक सात शून्य सात के पहले तक इंग्लैंड, आयरलैंड और स्कॉटलैंड में अलग-अलग राजशाही चलती थी। मई सत्रह सौ सात में इन्हें मिलाकर ब्रिटेन राजघराने की शुरुआत हुई। महारानी elizabeth द्वितीय के दादा सम्राट किंग जॉर्ज पंचम थे। उनकी पत्नी का नाम मैरी ऑफ टेक था। एक हज़ार आठ सौ चौरानवे से लेकर उन्नीस सौ पाँच तक दोनों के छह बच्चे थे। उनमें से चार संतानों के अपने बच्चे हुए। किंग जॉर्ज और मैरी के जो छह बच्चे हुए उनके नाम King Edward, King George, Princess Royal Mary, Duke of Gloucester, Prince Henry, Duke of Kent, Prince George six और प्रिंस जॉन थे।
इसमें प्रिंस जॉन को कई तरह की बीमारी थी। ऐसे में तेरह साल की उम्र में ही उनका निधन हो गया था।
उनके सबसे बड़े बेटे किंग एडवर्ड एट को 1936 में अपने पिता की मृत्यु के बाद सिंहासन विरासत में मिली। अगर वह राजा बने रहते तो एडवर्ड एट के काल्पनिक वंशजों को ब्रिटिश क्राउन विरासत में मिला होता। लेकिन एडवर्ड एट ने अमेरिकी तलाकशुदा वालिस सिम्पसन से शादी करने के लिए उन्नीस सौ सैंतीस में राजगद्दी छोड़ दी। इन दोनों के कोई बच्चे नहीं हुए। फिर यहाँ से शुरू होती है एलिजाबेथ की कहानी। किंग एडवर्ड एट के बाद उनके भाई किंग जॉर्ज सिक्स ने करीब पंद्रह साल तक ब्रिटेन की गद्दी संभाली। किंग जॉर्ज सिक्स उनकी पत्नी महारानी एलिजाबेथ से दो बेटियाँ हुई। इनमें एक महारानी एलिजाबेथ द्वितीय और दूसरी राजकुमारी मार्गरेट थी। किंग जॉर्ज सिक्स के निधन के बाद 6 फरवरी उन्नीस सौ बावन को उनकी बेटी महारानी एलिजाबेथ द्वितीय ने ब्रिटेन की राजगद्दी संभाली। एलिजाबेथ द्वितीय सबसे लंबे समय तक ब्रिटेन पर शासन करने वाली महारानी है। एलिजाबेथ द्वितीय की शादी Duke of Edinburgh Prince Philip से हुई। दोनों के चार बच्चे हुए। Prince Charles, Princess Royal Anne, Duke of York Prince Andrew और प्रिंस एडवर्ड। अब राजा बने प्रिंस चार्ल्स। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के निधन के बाद ब्रिटेन के शाही गद्दी की जिम्मेदारी उनके सबसे बड़े बेटे चार्ल्स के हाथ में होगी। चार्ल्स का जन्म 1948 में हुआ था। चार्ल्स ने 29 जुलाई 1981 को लेडी डायना स्पेंसर से शादी की थी। दोनों के दो बेटे विलियम और हैरी हैं। उन्नीस सौ छियानवे में चार्ल्स और डायना दोनों अलग हो गए थे। उन्नीस सौ सत्तानवे में पेरिस में हुए एक कार हादसे में प्रिंसेस ऑफ वेल्स डायना की मौत हो गई। बाद में 9 अप्रैल 2005 को चार्ल्स ने कैमिला पार्कर से शादी कर ली थी। महारानी एलिजाबेथ द्वितीय के निधन के बाद चार्ल्स को राजा घोषित कर दिया गया है। चार्ल्स अभी तिहत्तर वर्ष के हैं। चार्ल्स के राजा बनने के बाद उनके बड़े बेटे Duke of Cambridge Prince William अब वेल्स के राजकुमार कहलाएँगे। चार्ल्स के बाद विलियम्स होंगे राजा। प्रिंस चार्ल्स की उम्र अभी तिहत्तर साल है। चार्ल्स ब्रिटेन के नए राजा घोषित किए जा चुके हैं। चार्ल्स के बाद इस राजगद्दी के उत्तराधिकारी उनके बेटे प्रिंस विलियम्स होंगे। उन्नीस सौ बयासी में पैदा हुए।
घोषित किया गया है। इसलिए अब चार्ल्स के स्थान पर विलियम वेल्स के राजकुमार भी होंगे। प्रिंस विलियम्स के परिवार को भी जान लीजिए। चार्ल्स के राजा बनने के बाद उनके बेटे विलियम ही वेल्स के राजकुमार होंगे। प्रिंस विलियम के तीन बच्चे हैं।
सबसे बड़े प्रिंस जॉर्ज ऑफ कैम्ब्रिज हैं। जॉर्ज का जन्म 22 जुलाई 2013 में हुआ था। जॉर्ज राजघराने के उत्तराधिकारी की कतार में अपने दादा और पिता के बाद तीसरे स्थान पर आते हैं। princewilliam की दूसरी संतान प्रिंसेस शेरलोट है। प्रिंसेज का जन्म 2 मई 2015 को हुआ। शेरलोट राजघराने की उत्तराधिकारी की कतार में चौथे स्थान पर है। प्रिंसेस शेरलोट के बाद प्रिंस लुईस का जन्म हुआ। लुईस princewilliam की तीसरी संतान और दूसरे बेटे हैं। लुईस का जन्म 23 अप्रैल 2018 को हुआ था। लुईस राजघराने के उत्तराधिकारी की पंक्ति में पांचवें स्थान पर है। princeharry का परिवार, जिन्होंने राजघराने के उत्तरदायित्वों से खुद को अलग कर लिया। राजा चार्ल्स के दूसरे बेटे ड्यूक ऑफ ससेक्स के तौर पर जाने जाने वाले princeharry हैं। उन्नीस सौ चौरासी में जन्मे हैरी british शाही परिवार के ताज के छठे उत्तराधिकारी हैं। हैरी ने 19 मई 2018 को अमेरिकी अभिनेत्री मेगन मर्केल से विवाह किया था। जनवरी 2020 में इस शाही जोड़े ने राजघराने के आधिकारिक उत्तरदायित्वों से अलग होने का ऐलान कर दिया था। princeharry और मर्केल ने बेटे आर्ची हैरिसन माउंटबेटन है। आर्ची का जन्म 6 मई 2019 को हुआ। इनका नाम british राजवंश के उत्तराधिकारी की कतार में सातवें स्थान पर है। पिछले साल यानी 2021 में हैरी और मर्केल की दूसरी संतान हुई। इनका नाम लिलिबेट माउंटबेटन विंडसर रखा गया है। लिलिबेट माउंटबेटन विंडसर british राजवंश के उत्तराधिकारी की कतार में आठवें स्थान पर है। थैंक्स आपका वीडियो देखने और लाइक सब्सक्राइब करें चैनल को। सभी को पुनः धन्यवाद।